अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब?
वालेकुम अस्सलाम मिस।
आज फिर हम आपके लिए एक दिलचस्प Practical लेकर आए हैं, लेकिन पहले मैं आपको अपने साथी स्टूडेंट्स से मिलवा दूं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहसिन, बिलाल और दुआ। मोहसिन, क्या बात है, आप कुछ उदास लग रहे हैं?
मिस, मेरे पास दो मछलियाँ थी। कल मेरी छोटी बहन ने फ़िश जार में बहुत सारा नमक डाल दिया। कुछ देर बाद मेरी दोनों मछलियाँ मर गई। मिस, नमक डालने से मछलियाँ क्यों मर जाती हैं?
मोहसिन, ऐसा ऑस्मोसिस के प्रोसेस की वजह से होता है।
ऑस्मोसिस? मिस, क्या ये भी कोई बायोलॉजिकल प्रोसेस है?
जी बिलाल, ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। जब किसी जानदार सेल को किसी सोल्यूशन में रखा जाता है तो पानी के मॉलिक्यूल सेल मेम्ब्रेन को पास करके लो सॉल्यूट कंसंट्रेशन एरिया से हाई सॉल्यूट कंसंट्रेशन एरिया में आ जाते हैं, जिसकी वजह से सेल या तो सिकुड़ जाता है या फूल जाता है। इस प्रोसेस को ऑस्मोसिस कहते हैं।
मिस, फूलने से याद आया, अगर मैं ज़्यादा देर तक नहाऊं तो मेरी उंगलियों के टिप्स फूल जाते हैं। क्या यह भी ऑस्मोसिस है?
जी बिल्कुल मोहसिन, ये भी ऑस्मोसिस की ही एक मिसाल है। जब मोहसिन की बहन ने पानी में नमक डाला तो पानी की कंसंट्रेशन मछली के जिस्म में मौजूद सेल साइटोप्लाज्म की कंसंट्रेशन से बढ़ गई, जिसकी वजह से मछलियों ने अपने जिस्म का पानी लूज कर दिया और डिहाइड्रेशन की वजह से वो मर गईं।
लेकिन मिस, कुछ मछलियां तो रहती ही खारे पानी में हैं, फिर वो क्यों नहीं मरती?
दुआ, हर मछली का जिस्म उस मखसूस कंसंट्रेशन वाले पानी में रहने का आदी होता है जिसमें वो नशोनुमा पाती हैं। इसी तरह अगर आप खारे पानी वाली मछली को मीठे पानी में रखेंगी तो वो भी मर जाएगी।
मिस, ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। मैं ये सोच रही हूँ, क्या पौधों में भी ऑस्मोसिस का प्रोसेस होता है?
जी दुआ, क्यों नहीं, पौधे भी ऑस्मोसिस के प्रोसेस के जरिए सेल के अंदर या बाहर पानी और न्यूट्रिएंट्स की आमदोरफ्त को बरकरार रखते हैं। सोल्यूशन की कंसंट्रेशन की बुनियाद पर पानी और न्यूट्रिएंट्स सेल के अंदर या बाहर जाते हैं।
यानी मिस, हर सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन का सेल पर मुख्तलिफ तरीके से असर होता है।
जी बिल्कुल। आज के Practical में हम प्लांट सेल पर टोनिसिटी का असर जांचेंगे, लेकिन उससे पहले एनिमेशन के जरिए सॉल्यूशंस और उनकी कंसंट्रेशन के असर के बारे में मजीद मालूमात देखते हैं।
सॉल्यूशंस तीन इकसाम के होते हैं, हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक और hypotonic. Hypotonic solution cell cytoplasm के मुकाबले में डाइल्यूट होता है। अगर हम सेल को हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखें तो पानी एंडोस्मोसिस के प्रोसेस के ज़रिए सेल के बाहर से सेल के अंदर आ जाएगा। सेल के अंदर पानी दाखिल होने से वो सूज कर फूल जाता है।
इस वजह से सेल की लंबाई और वजन में इजाफा हो जाता है। हाइपरटोनिक सोल्यूशन सेल साइटोप्लाज्म के मुकाबले में ज़्यादा कंसनट्रेटेड होता है, जिसकी वजह से पानी एक्सोस्मोसिस के प्रोसेस के ज़रिए सेल से बाहर आ जाता है और इस वजह से सेल की लंबाई और वजन में कमी वाक़ होती है। आइसोटोनिक सोल्यूशन की कंसंट्रेशन सेल के बराबर होती है, लिहाजा सेल में जितना पानी दाखिल होता है इतना ही बाहर निकल जाता है और इस वजह से सेल पिलपिला फ्लैसिड हो जाता है, लेकिन इसकी लंबाई और वज़न में कोई तब्दीली वाक़ नहीं होती।
मिस, ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है कि अगर सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन लो होती है तो सेल फूल जाता है और अगर सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन हाई होती है तो सेल सिकुड़ जाता है, यानी कि प्लाज्मोलाइज हो जाता है।
जी बिल्कुल, आज हम प्याज को इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा ही तजुर्बा करेंगे। आइए अब अपना तजुर्बा शुरू करते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको इस तजुर्बे में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल्स का बता दूं। हमारे पास मौजूद है इस practical को करने के लिए दो पेट्री डिशेस। इस पेट्री डिश में हमारे पास प्याज के कुछ पीसेस हैं, cover slips, slides, forceps, knife, dropper, compound microscope, distilled water, 1% sugar solution, 4% sugar solution. जी स्टूडेंट्स, अब हम अपना तजुर्बा शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने प्याज की एक परत ली है। अब मैं इसके छोटे-छोटे टुकड़े करूंगी। अब मैं एक स्लाइड लूंगी और प्याज के दो छोटे टुकड़ों की अंदरूनी सतह से फोर्सेप की मदद से एपिडर्मिस की एक तह उतारूंगी और इस तह को स्लाइड के ऊपर रखूंगी। अब मैं माइक्रोस्कोप के नीचे इस स्लाइड को ऑब्जर्व करूंगी। स्टूडेंट्स, मेरे पास दो पेट्री डिशेस हैं। मोहसिन, आप वहां से मार्कर ले आइए ताकि पेट्री डिशेस को लेबल कर सकें।
स्टूडेंट्स, हमने पेट्री डिशेस को ए और बी लेबल कर दिया है। अब हम 1% शुगर सोल्यूशन को पेट्री डिश ए में डालेंगे और 4% शुगर सोल्यूशन को पेट्री डिश बी में डालेंगे। अब हम इस स्लाइड को वापस निकालेंगे और फोर्सेप की मदद से एपिडर्मिस के एक टुकड़े को पेट्री डिश ए में डालेंगे और दूसरे टुकड़े को पेट्री डिश बी में डालेंगे। अब 15 मिनट के लिए दोनों पेट्री डिशेस को छोड़ देंगे। जी स्टूडेंट्स, 15 मिनट गुजर चुके हैं। अब हम एक नई स्लाइड लेंगे और पेट्री डिश ए में से एपिडर्मिस को निकालकर इस स्लाइड के ऊपर रखेंगे। अब ड्रॉपर की मदद से 1% शुगर सोल्यूशन को एक ड्रॉप इस पर डालेंगे। मोहसिन, आप वहां से टिश्यू पेपर ले आइए। अब आहिस्ता से इस पर कवर स्लिप रखेंगे। अब टिश्यू पेपर की मदद से पानी को इस पे एब्जॉर्ब कर देंगे, जो एक्स्ट्रा पानी है। अब हमारी स्लाइड तैयार है। अब हम इस स्लाइड को माइक्रोस्कोप के नीचे रखेंगे और इसका मुशाहिदा करेंगे।
मिस, मैं इसका मुशाहिदा करूं?
जी बिलाल, आइए।
मिस, मैं देख सकता हूं कि 1% चीनी के सॉल्यूशन ने सेल के साइज और शेप पर कोई असर नहीं डाला है।
जी बिलाल, बिल्कुल ठीक कहा आपने। स्टूडेंट, सेल में किसी किस्म की तब्दीली ना होना इस बात को जाहिर करता है कि पानी का बहाव सेल के अंदर और बाहर बराबर था, यानी हम ये कह सकते हैं कि 1% शुगर सोल्यूशन एक आइसोटोनिक सोल्यूशन है। अब हम इसी तरह पेट्री डिश बी में से एपिडर्मिस को निकालेंगे और दूसरी स्लाइड के ऊपर रखेंगे। अब हम इसके ऊपर ड्रॉपर की मदद से 4% शुगर सोल्यूशन का एक ड्रॉप डालेंगे और कवर स्लिप इसके ऊपर रखेंगे। जी स्टूडेंट्स, अब हमारी स्लाइड तैयार हो चुकी है। अब हम माइक्रोस्कोप के नीचे इसका मुशाहिदा करेंगे।
मिस, अब मेरी बारी है मुशाहिदा करने की।
जी दुआ, आइए।
मिस, मैंने देखा है कि सेल का साइज छोटा हो गया है और सिकुड़ गया है।
जी शाबाश दुआ। 4% चीनी का सोल्यूशन एक हाइपरटोनिक सोल्यूशन है, यानी कि इसमें सॉल्यूट की मिकदार ज्यादा है, इसीलिए सेल ने पानी लूज कर दिया है और सिकुड़ गया है, यानी कि प्लाज्मोलाइज्ड हो गया है।
मिस, अगर मैं 4% शुगर सॉल्यूशन में पानी डालकर इसकी कॉन्सेंट्रेशन कम कर दूं तो क्या होगा?
आइए मैं आपको इसका भी तजुर्बा करके दिखाती हूँ। मैं वही एपिडर्मिस वाली स्लाइड लूंगी जिसे हमने 4% चीनी के सोल्यूशन में रखा था। अब मैं आहिस्ता से इसकी कवर स्लिप हटाऊंगी और इस पे हम चंद कतरे डिस्टिल्ड वाटर के डालेंगे। अब हम इसे कुछ देर के लिए रख देंगे। जी स्टूडेंट्स, थोड़ी देर गुजर चुकी है। अब हम इसका मुशाहिदा करेंगे। आइए मोहसिन, आप आकर इसका मुशाहिदा कीजिए।
मिस, मैंने देखा कि सेल अपनी असली हालत में वापस आ गए हैं, लेकिन मिस ऐसा कैसे हुआ?
मोहसिन, डिस्टिल्ड वाटर हाइपरटोनिक होता है। जब हमने सिकुड़े हुए सेल को डिस्टिल्ड वाटर में रखा तो सेल के अंदर और बाहर पानी का बहाव बराबर हो गया और सेल अपने असली शेप और साइज में वापस आ गया, यानी कि डीप्लाज्मोलाइज्ड हो गया। जी स्टूडेंट्स, आइए अब अपने Practical का रिकैप करते हैं।
आज के Practical में हमने प्याज की एक एपिडर्मिस को एक परसेंट चीनी के सॉल्यूशन में रखा और दूसरी एपिडर्मिस को चार परसेंट चीनी के सॉल्यूशन में रखा और माइक्रोस्कोप के ज़रिए मुशाहिदा किया कि चार परसेंट चीनी के सॉल्यूशन में रखी हुई एपिडर्मिस के सेल सुकड़ गए, यानी कि प्लास्मोलिसाइड हो गए। जबकि हमने इस एपिडर्मिस पर चंद कतरे डिस्टिल वाटर डालकर मुशाहिदा किया तो डिस्टिल वाटर ने सेल को डिप्लास्मोलिसाइड कर दिया और सेल अपनी असली हालत में वापस आ गए।
जी स्टूडेंट्स, अब हमारे Practical के इख्तिताम का वक्त है। आइए जल्दी से आज का सवाल देखते हैं। मेरा आज का सवाल है कि अगर आप सख्त उबले हुए अंडे को सिरके में दो दिन तक भिगो कर रखें तो वो रबर जैसा हो जाता है, ऐसा क्यों होता है?
मिस, ये तो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैं आज घर जाकर अंडे के साथ ये तजर्बा करके देखूंगा ताकि मुझे इस सवाल के जवाब पर गौर करने में आसानी हो सके।
शाबाश मोहसिन। स्टूडेंट्स, अब हम आपसे इजाजत चाहेंगे। अगले Practical में फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज़ मिस।
अल्लाह हाफिज़ मिस।